अस्सलाम वालेकुम मेरे परदेसी भाइयों, अगर आप लोग भी ऑनलाइन Account open करना चाहते हैं Al Arabi Bank में तो आप लोग आसानी से घर बैठे अपने मोबाइल से ही कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं किस तरह से ओपन करके वीजा कार्ड हासिल कर सकते हैं और आपके रूम पे छोड़ कर जाएगा। तो चलिए बहुत आसान सा तरीका, इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा तभी ये काम कर सकते हैं। थोड़ा भी मिस्टेक करेंगे तो Account open नहीं होगा। काफी लोग सवाल करते रहते हैं कि भाई जिस तरह से आपने बताया है ओपन नहीं होता है, तो आप लोग गलती करते हैं, पूरा वीडियो नहीं देखते हैं और आप ओपन करने लगते हैं तो कुछ ना कुछ मिस्टेक करते हैं, नहीं होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश करना चाहूंगा, अगर आप लोग इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कर दें और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हमेशा के लिए ऑल पे क्लिक कर दें।
आ चुका हूँ मोबाइल डिस्प्ले पे। तो सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र पे क्लिक करें और यहाँ पे सर्च में लिखना है A N B dot com S A. तो यहाँ पे इस तरह से आपका वेबसाइट ओपन हो जाएगा, बैंक का वेबसाइट ओपन हो जाएगा। तो आपको कुछ करना नहीं है, नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ऑनलाइन Account Opening, यहाँ पे क्लिक करें। उसके बाद इस तरह से आप लोगों के सामने में ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे ओपन your account now पे क्लिक करें। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे टिक लगाना है दोनों जगह पे। उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं नो नो पे रहने दे, कोई बात नहीं है, नो नो पे रहने दे। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करें, टिक लगाए। उसके बाद फिर से प्रोसीड पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करें। उसके बाद आपका जो डिटेल्स है यहाँ पे आ जाएगा, यानी अफसर का यूज़र नेम और नीचे पासवर्ड डालना है और यहाँ पे साइन इन पे क्लिक करना है। अफसर का जो यूज़र नेम है आप एक नंबर भी डाल सकते हैं और यहाँ पे पासवर्ड डाले अफसर का। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करें, आपके नंबर पे एक कोड आएगा, उस कोड को यहाँ पे दर्ज करना है। तो यहाँ पे कोड आ चुका है। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से सामने में आ चुका है। आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, तो यहाँ पे थोड़ा वेट करना है। वेट करने के बाद कुछ इस तरह से आपका पूरा डिटेल्स आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा पूरा डिटेल्स आ चुका है, मेरा नाम, एड्रेस, हर चीज़ यहाँ पे आ चुका है और कहाँ का मेरा पैदाइश है, डेट ऑफ बर्थ, हर चीज़ आ चुका है, कामा नंबर, यहाँ पे पूरा चीज़ आ चुका है। तो आपको करना क्या होगा, यहाँ पे अपना ईमेल आईडी और नीचे मोबाइल नंबर, उसके बाद यहाँ पे टिक लगाना है। उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करना है। तो फटाफट मैं कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे टिक लगाए, तो यहाँ पे टिक लगाने के बाद वेरीफाई पे क्लिक करें। उसके बाद आपके नंबर पे कोड आएगा, उस कोड को यहाँ पे दर्ज करना है। तो यहाँ पे उसको डाल दें।
तो यहाँ पे कोड नहीं ले रहा है तो इसको हम कॉपी करते हैं। उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करें। तो कोड एक्सपायर हो चुका है तो यहाँ पे फिर से हम इसको कट करते हैं और फिर से नया कोड मंगवाते हैं। यहाँ पे क्लिक करें, यहाँ पे मैं क्लिक करेंगे फिर से आपके नंबर पे कोड आएगा, उस कोड को यहाँ पे फटाफट दर्ज करना है। तो यहाँ पे फिर से आ चुका है। उसके उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप लोग अपना डिटेल्स डाल सकते हैं, सिंगल है या मैरिड है तो यहाँ पे क्लिक करके अपना चेक कर ले जो भी यहाँ पे सेलेक्ट करना चाहते हो। उसके बाद यहाँ पे जिस देश में आप पैदा हुए हैं उस देश का यहाँ पे नाम डाल दे, जिस देश में आप रहते हैं यहाँ से आप लोग अपना नाम सेलेक्ट कर ले तो अच्छा रहेगा। इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करें और यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करके अपने देश के सिटी का नाम डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करें और यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करके कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे एग्री पे क्लिक करें और उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके सेलेक्ट पे यहाँ पे कुछ भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग कोई भी चीज़ सेलेक्ट कर लें अच्छा रहेगा। यहाँ से अपने मर्ज़ी से कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपने किसी रिलेशन का नाम डाल सकते हैं। यहाँ पे नाम डाल दे, सेकेंड नाम, थर्ड नाम, लास्ट नाम यहाँ पे डाल सकते हैं। और यहाँ पे क्लिक करके यहाँ से कोई चीज़ सेलेक्ट कर दे, बहन है, भाई है, बाप है, वाइफ है, कोई चीज़ यहाँ से आप लोग सेलेक्ट कर दे। तो चलिए मैं फटाफट यहाँ पे डाल देता हूँ, उसका नंबर भी यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे आपका जो एड्रेस है वो एड्रेस मांगेगा। यहाँ पे अपने देश का एड्रेस डाल सकते हैं। यहाँ पे आपका जो एड्रेस है यहाँ पे ऑटोमेटिक ले लेगा। उसके बाद यहाँ से अपना जो देश है उस देश का एड्रेस यहाँ पे डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे कंट्री पे क्लिक करके सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे सिटी, उसके बाद यहाँ पे स्टेट, यूनिट नंबर यहाँ पे खुद डाल सकते हैं और नेक्स्ट पे क्लिक करें। यहाँ पे अपने हिसाब से हर चीज़ डाल दे। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करें। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपसे कुछ मांगेगा। अगर आपके अपने देश का कुछ एड्रेस मालूम नहीं है तो फिर भी कुछ ना कुछ यहाँ पे डाल दे ताकि आपका अकाउंट आगे बढ़ जाए, नहीं तो वहाँ पे फंस जाएगा। जो चीज़ वहाँ पे मांगा जाएगा मिला जुला कर सही सही डाल दे, नहीं है तो नहीं मालूम है तो कुछ भी वहाँ पे डाल दे, क्योंकि मुझे मालूम नहीं है तो मैं ऑटोमेटिक ऐसा ही अपनी मर्ज़ी से डाल दिया, फिर भी यहाँ पे ले लिया। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा ट्रा-, सैलरी ट्रांसफ़र, तो यहाँ पे सैलरी ट्रांसफ़र पे रहने दे। उसके बाद आप यहाँ पे क्लिक करें, यहाँ पे टिक लगा दें और यहाँ पे टिक लगाने के बाद यहाँ से आपको यहाँ पे क्लिक करें और यहाँ पे क्लिक करने के बाद अगर आपका अकाउंट किसी बैंक में है तो आप यहाँ पे बता सकते हैं कि मेरा अकाउंट इस बैंक में है। तो मैं आपको बता देता हूँ मेरा अकाउंट इस बैंक में है, तो मैं क्लिक कर देता हूँ कि मेरा इस, मेरा अकाउंट इस बैंक में है।
उसके बाद यहाँ पे बैंक टू पे क्लिक करके, बैंक टू का कोई ऑप्शन नहीं है तो यहाँ पे मैं रहने देता हूँ। उसके बाद बैंक थ्री यहाँ पे डाल सकते हैं, अगर आपका अकाउंट किसी बैंक में है तो यहाँ पे डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे रहने दे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना होगा, एम्प्लॉयर है तो यहाँ पे एम्प्लॉयर पे क्लिक कर दे। उसके बाद यहाँ पे सेक्टर पे क्लिक करके यहाँ पे आप देख सकते हैं गवर्नमेंट है या प्राइवेट है तो प्राइवेट पे क्लिक कर दे। उसके बाद नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे जॉब सेलेक्ट पे क्लिक करें और यहाँ पे अपना जो भी जॉब करते हैं, जो भी काम करते हैं यहाँ पे आप लोग डाल दे। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे मिलता जुलता डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपने कंपनी का नाम डाल सकते हैं या कफील का नाम डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप कितने साल से रहते हैं, यहाँ पे इस तरह से आप लोग छः साल पाँच साल से रहते हैं तो यहाँ पे इस तरह से आप लोग कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे आ चुका है। उसके बाद मंथली इनकम कितना है तो यहाँ पे सैलरी पे सेलेक्ट पे क्लिक करके यहाँ पे सैलरी पे क्लिक कर दे। उसके बाद यहाँ पे इनकम पे क्लिक करें और यहाँ पे कुछ भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपना मंथली इनकम डाल दे, मंथली इनकम थोड़ा बढ़ाकर भी डाल सकते हैं। तो सेम सेम यहाँ पे भी डाल दे। उसके बाद ट्रांसफ़र करना है या क्या कैश करना है तो यहाँ पे ट्रांसफ़र पे रहने दे। उसके बाद नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे आपसे कुछ यहाँ पे कुछ पूछा जाएगा, फिर भी यहाँ पे कुछ डालना नहीं है और नीचे डायरेक्ट नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से आप लोगों के सामने में शो हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ऑनलाइन बैंकिंग का पासवर्ड बनाना होगा तो यहाँ पे अपना पासवर्ड बना ले, जैसा कि यहाँ पे दिया गया है। इस तरह से आप लोग समझ सकते हैं क्या क्या नंबर डालना है, क्या क्या ये चीज़ डालना है। तो सात से पंद्रह करेक्टर का होना चाहिए। तो चलिए फटाफट मैं डाल देता हूँ अपना यहाँ पासवर्ड। तो अपने हिसाब से पासवर्ड यहाँ पे बना सकते हैं। पहला अपने नाम का बड़ा कैपिटल अक्षर डालें, उसके बाद स्मॉल, उसके बाद नंबर, इस तरह से डाल सकते हैं। दोनों जगह सेम सेम पासवर्ड डाले और यहाँ पे ग्रीन टिक अगर आ जाएगा उसके बाद आपका पासवर्ड समझिए बन चुका है। यहाँ पे ग्रीन टिक आ चुका है तो नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे कोरियर सर्विस है, यानी एटीएम लेने के लिए आपको कोरियर सर्विस यहाँ पे क्लिक कर दे। उसके बाद यहाँ पे अपना पिन नंबर कोई भी बना ले, जो पिन नंबर आपका एटीएम कार्ड का होगा तो यहाँ पे पिन नंबर डाल दे। अगर यहाँ पे नंबर नहीं लेता है तो आप एक एक करके यहाँ पे कॉपी करके डाल सकते हैं। मैंने एक एक नंबर कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट किया है, तो आप लोग भी अपने हिसाब से कॉपी करके यहाँ पे अपना नंबर पेस्ट करते। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करें। उसके बाद कुछ देर यहाँ पे वेट करना है, कुछ यहाँ पे करना नहीं है, थोड़ा टाइम लगेगा। उसके बाद आपका accountopen हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं thank you for opening account with Anb देख सकते हैं आप लोग मेरा accountopen हो चुका है। इस तरह से आप लोगों का अकाउंट नंबर यहाँ पे शो हो जाएगा और एक हफ्ता के अंदर में आपके पास आपका एटीएम कार्ड भी आ जाएगा कोरियर के ज़रिए। जैसा कि मेरे पास मैसेज भी आ चुका है, Anb Bank से ईमेल भी आ चुका है मेरे ईमेल आईडी पे। तो आप लोग इस तरह से अपना accountopen कर सकते हैं। अगर आपका कोई सवाल हो तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको इसको लॉगिन करना है तो आप लोग इसके एप्लीकेशन पे जाकर लॉगिन कर सकते हैं, जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूं। जैसा कि Anb Bank का एप्लीकेशन यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से आ जाएगा। अरबी इंग्लिश का ऑप्शन यहाँ पे इस तरह से भाषा चेंज कर सकते हैं और यहाँ पे साइन इन पे क्लिक करके आप यहाँ पे अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डालेंगे तो आपका इंटरनेट बैंकिंग ओपन हो जाएगा।